So hello everyone, this is your host and mentor Prem Pandey welcoming you all to Educational Hix. कैसे हो मेरी जान? कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। हम पढ़ रहे हैं क्लास 9 के साइंस का chapter number 2, is matter around us pure. इस पूरे चैप्टर को हम लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन के साथ पढ़ रहे हैं। हमने ऑलरेडी इस चैप्टर से ना दो पार्ट्स अपलोड कर रखे हैं और आप लोगों ने दो ही हफ्ते में उन दोनों वीडियोस को ट्रेंड करा दिया है यार। Thank you so much for this love. इस वीडियो यानी पार्ट थर्ड को स्टार्ट करने से पहले आज रक्षाबंधन भी है, तो मेरी सभी बहनों को बहुत बहुत सारा प्यार and happy Rakshabandhan my dear sisters. चलो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को पार्ट थर्ड यानी is matter around us pure का पार्ट थर्ड। और इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं कुछ मिक्सचर्स हम लेंगे, जैसे ब्लैक इंक ले लिया है हमने, हमने एसीटोन और वाटर ले लिया है। इन मिक्सचर्स को हम कैसे अलग कर सकते हैं आज के इस वीडियो में हम देखेंगे। इसके साथ साथ कुछ और भी टॉपिक्स हैं जो आज इस वीडियो में कवर होगा। कल यानी जो फोर्थ पार्ट आपको मिलेगा उसमें हम चैप्टर का समापन करेंगे, तो बने रहिए मेरे साथ पूरे वीडियो में। आपको इस वीडियो में भी बहुत मजा आने वाला है, जैसे Part-1 और Part-2 में मजा आया था। So let's get started. Welcome back to computer screen. We have to start from here. Topic number 2.3.5, हमें इस पर्टिकुलर वीडियो को यहीं से स्टार्ट करना है और इसके पहले के जितने भी टॉपिक्स हैं वो हमने Part-1 और Part-2 जो इस चैप्टर का था उसमें हमने कवर कर रखा है। मेक श्योर कि आप ये थर्ड पार्ट देखने से पहले उन दोनों पार्ट्स को बिल्कुल समझ लिया है आपने, बिल्कुल पढ़ लिया है। दोनों पार्ट्स की लिंक मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, तो जिसने नहीं देखी है वो फटाफट जाओ और वीडियो को जरूर देखो। Now topic number 2.3.5 is the dye in black ink a single colour. आपसे पूछ रहा है कि जो हमारा ब्लैक कलर का इंक होता है, हम मार्कर में डाल देना इंक, वो दो चीजों से मिलकर बनता है, एक तो होता है डाई और दूसरा होता है वाटर। डाई को वाटर में मिलाते हैं तब जाकर हमारा ब्लैक इंक बनता है। तो आपसे पूछ रहा है कि ये जो हमारा ब्लैक इंक है, ब्लैक इंक में ये जो डाई होता है, ये डाई ऑब्वियसली ब्लैक कलर का है, ठीक है। कह रहा है कि भाई ये जो ब्लैक कलर का डाई है इसमें कोई और भी कलर मिला होता है क्या? अगर मिला है तो हम इस एक्टिविटी के थ्रू जरूर पता लगा सकेंगे। चलो करते हैं सीधा हम एक्टिविटी नंबर 2.7 और जानते हैं कि भाई ब्लैक इंक के अंदर जो डाई प्रेजेंट होता है उसके अंदर और कौन-कौन से कलर होते हैं। Let's get started. Activity number 2.7 और इस एक्टिविटी में हम पता लगाएंगे कि जो हमारा ब्लैक कलर का इंक होता है, ब्लैक इंक हमारा दो चीजों से मिलकर बनता है, एक डाई, डाई हमारा सल्यूट कहलाता है, और जब डाई को हम वाटर में मिक्स करते हैं तब जाकर ये हमारा ब्लैक कलर का इंक तैयार होता है। तो आपको इस एक्टिविटी में ये पता लगाना है कि ये जो डाई है, ठीक है, इस डाई के अंदर ब्लैक कलर के अलावा और कौन-कौन से कलर छुपे हुए हैं। अगर कलर छुपे हैं तो आपको इस एक्टिविटी में पता चल जाएगा कि कौन-कौन से कलर और हैं इसमें, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं इस एक्टिविटी को। सबसे पहले आपको क्या करना है, take a thin strip of filter paper. आपको एक फिल्टर पेपर लेना है यार। फिल्टर पेपर आपको अपने केमिस्ट्री लैब में मिल जाएगा या आप किसी भी केमिस्ट शॉप पर चले जाओ, दवाइयों की दुकान पर नहीं, जहां पर केमिकल एक्सपेरिमेंट से रिलेटेड चीजें रखी जाती हैं, वहां पर आपको ये फिल्टर पेपर मिल जाएगा, ठीक है। फिल्टर पेपर ले लो। उसके बाद क्या करना है, draw a line on it using a pencil approximately 3 centimetre above the lower edge. आपको क्या करना है, आपको इस फिल्टर पेपर को कुछ ऐसे फोल्ड कर देना है बिल्कुल रेक्टेंगल शेप में, ताकि ये जो फिल्टर पेपर है ना ग्लास के अंदर आसानी से डुबोया जा सके, ठीक है। चलो भैया मैंने फिल्टर पेपर ले लिया, फिल्टर पेपर को मैंने ऐसे रेक्टेंगल शेप में फोल्ड कर दिया। उसके बाद क्या करना है आपको, आपको एक लाइन ड्रॉ करनी है। यहां जो लोअर एज है, ये जो नीचे वाला हमारा किनारा है, इससे 3 सेंटीमीटर ऊपर यहां हमें पेंसिल से एक लाइन ड्रॉ करनी है, ठीक है भैया मैंने ड्रॉ कर दिया। फिर क्या करना है, अब आपको करना है put a small drop of ink. Ink कैसा होना चाहिए, इंक हमारा वाटर में आसानी से घुल जाए ऐसा इंक होना चाहिए। ये इंक आपका जो स्केच पेन का इंक होता है या जो जेल पेन का इंक होता है, ये इंक आसानी से इस एक्सपेरिमेंट में यूज किया जा सकता है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, हमने इस फिल्टर पेपर को पूरा, अ, रेक्टेंगल शेप में फोल्ड कर दिया, हमने यहाँ पर एक लाइन भी ड्रॉ कर दी, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर एक, एक, एक ब्लैक कलर का जो इंक आपने लिया है, जो वाटर सॉल्युबल इंक आपने लिया है, पर आपको ये ब्लैक कलर वाला इंक एक ड्रॉप गिरा देना है, ठीक है। चलो भैया मैंने गिरा दिया एक ड्रॉप इंक ब्लैक कलर वाला। अब क्या करना है, अब हमें, अब हमें करना है भाई lower the filter paper into a jar, glass, beaker या टेस्ट ट्यूब। आपको ये जो फिल्टर पेपर है, अब इस फिल्टर पेपर को आपको एक बीकर में डाल देना है, ठीक है। या कोई बीकर ले लो या कोई टेस्ट ट्यूब हो, ग्लास हो, प्लास्टिक का कुछ भी हो, उसमें ये फिल्टर पेपर डाल दो। आप देखोगे ये जो पानी है ना हमारा, ये ऑटोमेटिक इस फिल्टर पेपर पर चढ़ने लगेगा, इस फिल्टर पेपर के ऊपर जाने लगेगा ये पानी। ऐसा क्यों होता है? ऐसा होता है हमारा कैपिलरी एक्शन की वजह से। कैपिलरी, कैपिलरी एक्शन कहते हैं इसे हम। कैपिलरी एक्शन, अ, उन चीजों में होता है जिनमें छोटे-छोटे होल होते हैं। फिल्टर पेपर क्या होता है, पोरस होता है, इसमें छोटे-छोटे होल होते हैं, तो पानी इसलिए ऑटोमेटिकली ऊपर चढ़ने लगेगा, ठीक है। तो जैसे ही पानी ऊपर चढ़ने लगेगा, तुम क्या देखोगे, तुम देखोगे कि जो फिल्टर पेपर के ऊपर हमने ये ब्लैक कलर का इंक डाला था ना, एक बूंद, जैसे ही जैसे पानी ऊपर जाता जाएगा ना, ये इंक अलग-अलग कलर्स में डिवाइड होता जाएगा। सबसे पहले आपको ब्लू दिखेगा, सबसे पहले तो ब्लैक रहेगा, ठीक है, ब्लैक के बाद आपको ब्लू दिखेगा, ब्लू के बाद आपको रेड कलर दिखेगा, फिर आपको येलो कलर दिखेगा। Now we have to answer some questions. ये एक्टिविटी से कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं, आपको इनके आंसर करने हैं। जैसे पहला क्वेश्चन पूछ रहा है कि what do you observe on the filter paper as the water rises on it. हमने देखा, हमने क्या देखा, हमने देखा मेरे भाई कि ये जो हमारा फिल्टर पेपर है, जैसे ही हमने ग्लास में डुबोया, हो क्या रहा है, ये वाटर धीरे-धीरे इस फिल्टर पेपर के ऊपर राइज हो रहा है, चढ़ रहा है, जिसकी वजह से ब्लैक इंक अलग-अलग कलर, सबसे पहले blue, then, uh, red, then yellow colour में सेपरेट हो जाता है, स्प्लिट हो जाता है। Now next question, do you obtain different colours? Let me, um, हाँ, क्या कह रहा है, कह रहा है कि do you obtain different colours on the filter paper strip. हमने फिल्टर पेपर में अलग-अलग कलर देखे, बिल्कुल देखे, कौन-कौन से कलर देखे हमने मेरे भाई? सबसे पहले ब्लू देखा, फिर हमने रेड देखा, लाल, फिर हमने येलो देखा। गॉट इट, समझ में आया? तो इसका भी आंसर कर लिया हमने, इसका भी आंसर कर लिया हमने। अब इस एक्टिविटी को पढ़ने के बाद ना एक और क्वेश्चन तुम्हारे माइंड में आ रहा होगा कि व्हाट अकॉर्डिंग टू यू, तुम्हारे अनुसार वो कौन सा कारण है जिसकी वजह से ये अलग-अलग कलर हमें फिल्टर पेपर पर दिखाई दे रहे हैं। चलो अभी यहाँ पर बताया गया है डिटेल में, हम पढ़ते हैं और जानते हैं ऐसा क्यों हुआ है। क्वेश्चन नंबर थ्री में जो पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर थ्री में पूछ रहा है कि भैया जो हमारा फिल्टर पेपर हमने यूज किया है इस एक्टिविटी में, हमने देखा कि फिल्टर पेपर पर हमें अलग-अलग कलर दिखाई दे रहे थे, ब्लू, रेड एंड येलो। ये कलर क्यों दिखाई दे रहे थे? इसके पीछे का कारण क्या है कि the ink that we use has water as the solvent and the dye is soluble in it. कह रहा है कि भाई जो हम इंक यूज करते हैं, जो हम अपने जेल पेन में, मार्कर में जो हम इंक यूज करते हैं, उसमें दो चीजें होती हैं, एक तो होता है डाई और दूसरा होता है वाटर। अब तुम पूछोगे कि भैया डाई क्या है, तो डाई हमारा कलर्ड कंपोनेंट होता है, कलर्ड कंपोनेंट को हम डाई कहते हैं। जैसे आपका पेन अगर रेड चलता है तो उसमें रेड कलर का डाई है, अगर आपका पेन ब्लैक चलता है तो उसमें ब्लैक कलर का डाई है, ठीक है। तो इस केस में हमारा वाटर सॉल्वेंट का काम करता है और डाई हमारा सल्यूट का काम करता है, क्योंकि जो इंक है ये एक तरीके का सॉल्यूशन है। इंक हमारा एक तरीके का सॉल्यूशन होता है। कौन सी कौन सी चीजों का सॉल्यूशन? सल्यूट प्लस सॉल्वेंट का, यानी डाई प्लस वाटर का सॉल्यूशन होता है हमारा इंक। तो वही कह रहा है कि भैया हमारा इंक दो चीजों से मिलकर बनता है, वाटर सॉल्वेंट का काम करता है सॉल्वेंट, और डाई हमारा उसमें मिलाया जाता है, यानी सल्यूट का काम करता है। उसके बाद क्या है कि as the water rises on the filter paper, It takes along with it the dye particles. हमने फिल्टर पेपर यूज किया था इस एक्टिविटी के लिए। फिल्टर पेपर में हमने यहाँ पर कहीं एक लाइन ड्रॉ करी थी पेंसिल से और बीच में हमने ब्लैक कलर का इंक गिरा दिया था। गिराया था कि नहीं गिराया था? बिल्कुल। फिर इसको, इस फिल्टर पेपर को हमने एक ग्लास में डाल दिया था और ग्लास में पानी कितना था? इस इंक से थोड़ा नीचे तक पानी था। ठीक है, हमने कुछ देर बाद देखा कि ये पानी ऑटोमेटिकली इस फिल्टर पेपर के ऊपर चढ़ रहा है। ये क्यों होता है? This is due to capillary action. Capillary action, capillary action मैंने आपको बताया है कि कैपिलरी एक्शन क्या होता है भाई। जिस चीज में होल होते हैं उसमें पानी ऑटोमेटिक चढ़ने लगता है, और ये क्यों होता है? This is due to capillary action. ठीक है, तो जैसे ही हम देखेंगे कि as the water rises on the filter paper, इस फिल्टर पेपर पर पानी जैसे जैसे ऊपर चढ़ने लगता है, हम क्या देखेंगे? हम देखेंगे कि भैया जो वाटर है हमारा ना, takes along with it the dye particles. Water जैसे जैसे ऊपर चढ़ेगा वो अपने साथ इस ब्लैक कलर के इंक को भी लेकर ऊपर जाएगा, जिसकी वजह से क्या होता है, usually a dye is a mixture of two और मोर कलर्स। हमारा ये जो ब्लैक कलर का इंक है, ये एक कलर का इंक नहीं होता है, बल्कि इसमें और भी बहुत सारे कलर छुपे होते हैं। जैसे हमने बाद में देखा कि ब्लू छुपा है इसके अंदर, इसके अंदर रेड छुपा है, इसके अंदर येलो छुपा है। तो कोई भी एक डाई कभी भी सिंगल कलर नहीं होता है। A dye is a mixture of two और मोर कलर्स। तो जैसे जैसे पानी इस फिल्टर पेपर के ऊपर जाता जाएगा ना, तो होगा क्या कि the coloured component that is more soluble in water rises faster and in this way the colour get separated. इस ब्लैक डाई के अंदर जो कलर सबसे ज्यादा सॉल्युबल होगा, the coloured component that is more soluble in water, जैसे सबसे ज्यादा सॉल्युबल है ब्लू, तो हमें सबसे पहले क्या दिखाई देगा? ब्लू दिखाई देगा। उसके बाद हमें दिखाई देगा रेड, ठीक है, क्योंकि ब्लू के बाद सबसे ज्यादा सॉल्युबल कलर होता है रेड। उसके बाद कौन सा कलर होता है? येलो, ठीक है। तो जैसे जैसे ये पानी ऊपर जाता जाएगा तो जो जो कलर इस ब्लैक इंक के अंदर होगा, ठीक है, वो हमें विजिबल होने लगेगा। सबसे पहले वो कलर दिखेगा जो सबसे ज्यादा सॉल्युबल है वाटर में, उसके बाद वो कलर दिखेगा जो कम सॉल्युबल है वाटर में, उसके बाद वो कलर दिखेगा जो सबसे कम सॉल्युबल है वाटर में, ठीक है। तो ये कारण था जिसकी वजह से फिल्टर पेपर के ऊपर हमें अलग-अलग कलर दिखाई दे रहे थे, ठीक है। नाउ लेट्स मूव फॉरवर्ड, और कुछ और भी चीजें हैं इस पर्टिकुलर टॉपिक में, उसे भी खत्म कर लेते हैं। The process of separation of components of a mixture is known as chromatography. Dye के अंदर से अलग-अलग कलरों को अलग करने वाला ये जो टेक्निक हमने यूज किया, इस टेक्निक को हम chromatography का नाम देते हैं, ठीक है। ग्राफी का मतलब होता है आर्ट, ठीक है, क्रोमा का मतलब होता है कलर। कलर्स को अलग करने के आर्ट को हम chromatography कहते हैं। जैसे फोटोग्राफी होता है, फोटो खींचने के आर्ट को हम क्या कहते हैं? हम फोटोग्राफी कहते हैं, ठीक है।
फोटोग्राफी। फोटोग्राफी किसे कहते हैं हम? जब हम किसी की पिक्चर क्लिक करते हैं, ये जो आर्ट होता है इसको हम फोटोग्राफी कहते हैं। बिल्कुल ऐसे ही जब हम कलर्स को अलग करते हैं, this art is known as chromatography. Got it? चलो, so this name was given, इसका नाम इस तरीके से chromatography पड़ गया, ठीक है। Chromatography is the technique used for separation of दो solutes that dissolve in the same solvent. हम chromatography का यूज कहां कहां करते हैं भाई? अगर, अ, more than one, more than one solute, more than one solute is dissolved in, is dissolved in same solvent, same solvent, वहां पर हम इस टेक्निक यानी chromatography का यूज करते हैं, ठीक है। अब तुम्हें ज्यादातर चीजें क्लियर हो गई होंगी कि chromatography का यूज कैसे होता है, कैसे हम कलर्स को अलग-अलग कर सकते हैं, और chromatography का यूज किस लिए होता है, कहां होता है, जहां पर मोर देन वन सल्यूट हो। जैसे हमने देखा कि डाई के अंदर बहुत सारे अलग-अलग कलर थे, ब्लू था, ठीक है, रेड था, येलो था, इन अलग-अलग सॉल्यूट्स को एक ही सॉल्वेंट यानी वाटर में मिलाया गया था ना, इन सारे कलर्स को वाटर में ही तो मिलाया गया था ना। तो जब ऐसा केस बने जहां पर एक ही सॉल्वेंट के अंदर बहुत सारे सॉल्यूट डिसॉल्व किए गए हों, तो उनको अलग करने के लिए हम chromatography का यूज करते हैं। chromatography का अगर तुमसे कोई डेफिनेशन पूछे तो क्या कहोगे? ये डेफिनेशन यहां पर लिखा गया है कि the process of separation of components of a mixture is known as chromatography. या आप यहां भी ये भी डेफिनेशन दे सकते हो कि chromatography is the technique used for separation of दो solutes that dissolve in the same solvent. अगर एक ही सॉल्वेंट के अंदर बहुत सारे सॉल्यूट्स मिलाए गए हैं तो इस केस में हम उन सॉल्यूट्स को अलग करने के लिए chromatography का यूज करते हैं। आई होप यू अंडरस्टैंड, ठीक है। With the advancement in technology newer techniques of chromatography have been developed. सबसे पहले तो हम, अ, इस chromatography का यूज डाई के अंदर अलग-अलग कलर्स को सेपरेट करने के लिए करते थे, बट अब जैसे-जैसे टेक्नोलॉजी एडवांस हो रही है, जैसे-जैसे हम, अ, उन्नति कर रहे हैं, जैसे-जैसे हम डेवलपमेंट कर रहे हैं ना, तो chromatography का यूज और भी कई सारी चीजों के लिए होने लगा है। हम इसको अपने, अ, हायर क्लासेस में पढ़ेंगे, लेकिन फिर भी, अ, मैं आपको कुछ यूजेस बता देता हूं कि इस chromatography का यूज रियल लाइफ में अभी भी कहां होता है। अ, सबसे पहले तो कलर्स इन अ डाई, यानी डाई के अंदर अलग-अलग कलर्स को सेपरेट करने के लिए, अलग करने के लिए हम इस chromatography का यूज करते हैं। जैसे हमें अभी हमने एक्टिविटी करी ना, इस एक्टिविटी में हमने अलग-अलग कलर यानी ब्लू, रेड और येलो को अलग किया, ठीक है। तो ऐसे चीजों को, ऐसे कलर्स को अलग करने के लिए, कहां से, डाई के अंदर से कलर्स को अलग करने के लिए हम इस chromatography प्रोसेस का यूज करते हैं। दूसरा कहां यूज करते हैं, पिगमेंट्स फ्रॉम Natural colours. Natural colours आपको पता होगा, जो चीज, जो कलर्स हमें नेचर से मिले। For example green colour, green colour हमें कहां से मिलता है? लीव्स यानी पत्तियों से मिलता है, ठीक है। हमें येलो कलर मिलता है, कहां से मिलता है? हमें सैंडलवुड यानी चंदन की लकड़ियों से मिलता है, सैंडलवुड से हमें येलो कलर मिलता है। तो ये सब नेचुरल कलर कहलाते हैं जो नेचुरल चीजों से मिलते हैं। अब इन नेचुरल कलर्स के अंदर कुछ पिगमेंट्स होते हैं। पिगमेंट्स का मतलब ऐसे पिगमेंट्स जो इन नेचुरल कलर्स को कलर देते हैं। ग्रीन कलर पत्तियां क्यों होती हैं? पिगमेंट की वजह से होती है। क्लोरोफिल पिगमेंट की वजह से पत्तियां ग्रीन कलर की होती हैं। तो भाई इन कलर के अंदर से पिगमेंट्स को अलग करने के लिए भी हम chromatography का यूज करते हैं। एंड थर्ड थिंग, ब्लड के अंदर अगर कोई अननेसेसरी चीज है, जैसे कोई ड्रग है, कोई दवाई है या कोई हार्मफुल चीज है, तो वो भी ब्लड के अंदर से निकालने के लिए हम chromatography का यूज करते हैं। I think you got it. चलो let's move to our next topic, topic number 2.3.6। And in this topic we will study how can we separate a mixture of two miscible liquids. Miscible liquid यानी ऐसे लिक्विड्स जो आपस में आसानी से मिक्स हो जाएं। तो भाई ऐसे दो लिक्विड्स को हम कैसे अलग कर सकते हैं? हमने अभी तक देखा कि भाई दो ऐसे लिक्विड्स जो आपस में मिक्स नहीं होते हैं उन्हें तो आसानी से अलग किया जा सकता है, लेकिन how can we separate a mixture of two miscible liquids? ऐसे लिक्विड्स जो आपस में मिक्स हो जाते हैं, ऐसे लिक्विड्स को हम कैसे अलग करते हैं? चलो इस चीज को हम देखेंगे एक्टिविटी नंबर 2.8 से। Let's get started. Activity number 2.8 और बाकी एक्टिविटीज की तरह ना इस एक्टिविटी में भी हम दो चीजों को अलग करना सीखेंगे। पहले हम इन दोनों चीजों को मिक्स करेंगे और इन दोनों चीजों के मिक्सचर से हम एसीटोन को अलग और वाटर को अलग कैसे कर सकते हैं वो हम इस एक्टिविटी से सीखेंगे। मैं आपको बता दूं कि यार ये बाकी एक्टिविटीज की तरह ना नॉर्मल एक्टिविटी नहीं है। एसीटोन और वाटर दोनों ऐसे लिक्विड्स हैं जो आपस में परफेक्टली मिक्स हो जाते हैं, इसलिए हम इन्हें क्या कहते हैं? हम इन्हें मिस्किबल लिक्विड्स कहते हैं। कौन सा लिक्विड कहते हैं? हम इन्हें मिस्किबल लिक्विड्स कहते हैं क्योंकि ये दोनों ऐसे लिक्विड्स हैं ना जो आपस में परफेक्टली मिल जाते हैं। मैं तुम्हें एक कॉमन एग्जांपल देता हूं। तुम्हारी मम्मी तुमको नहलाती होंगी, बिल्कुल नहलाती होंगी। डेटॉल का यूज करते हो आप लोग, बिल्कुल करते हो। जब डेटॉल को तुम वाटर में डाल देते हो तो तुमने देखा होगा कि भैया जो डेटॉल होता है ना वो वाटर के साथ परफेक्टली जाकर घुल जाता है। घुलता है कि नहीं घुलता? बिल्कुल घुल जाता है। अब तुम्हारी मम्मी तुमको बोले कि बेटा मेरा डेटॉल वापस करो, पानी के अंदर से डेटॉल निकाल कर दिखाओ, तो क्या तुम कर सकते हो? नहीं कर पाओगे यार। लेकिन मैं तुम्हें आज करके दिखाऊंगा कि ऐसे लिक्विड्स जो आपस में परफेक्टली मिक्स हो जाते हैं, ऐसे लिक्विड्स को तुम कैसे अलग कर सकते हो। एसीटोन एक केमिकल प्रोडक्ट होता है जिसका यूज बहुत सारी जगह होता है, जैसे प्लास्टिक्स को बनाने में भी एसीटोन का यूज होता है। वैसे मेन यूज जो होता है एसीटोन का वो नेल पॉलिश रिमूवर के रूप में होता है। लड़कियां नेल पॉलिश लगाती हैं ना, नेल पॉलिश को रिमूव करने के लिए हम एसीटोन का यूज करते हैं। नेल पॉलिश रिमूवर की तरह एसीटोन का यूज होता है, ठीक है। Number one step, take the mixture in distillation flask. आपको ऐसे लिक्विड्स को अलग करने के लिए ना किसकी जरूरत पड़ेगी, डिस्टिलेशन फ्लैस्क की जरूरत है। अब डिस्टिलेशन फ्लैस्क क्या है, ये जो तुम्हें अजीबो गरीब सी चीज यहां पर दिख रही है, बस इसी को हम डिस्टिलेशन फ्लैस्क कहते हैं। ये पूरा अलग से सेटअप आता है, ये तुम्हें जितनी चीजें दिख रही है ना, ये पूरा मिलाकर डिस्टिलेशन फ्लैस्क कहलाता है। ये तुम्हें तुम्हारे केमिस्ट्री लैब में मिल जाएगा, ठीक है। तो डिस्टिलेशन फ्लैस्क के अंदर तुम्हें एसीटोन और वाटर का मिक्सचर ले लेना है। ये देखो, mixture of acetone and water. अब अगर तुम वाटर के अंदर से डेटॉल भी अलग करना चाहते हो तो एसीटोन के अंदर तुम डेटॉल ले लो यहां पर, ठीक है। एसीटोन की जगह पर तुम यहां पर डेटॉल और वाटर भी रख सकते हो। तुम चाहे जो भी दो लिक्विड्स ले लो जो आपस में परफेक्टली मिक्स हो जाते हैं, ऐसे लिक्विड्स को तुम इस मेथड से अलग कर सकते हो, ठीक है। तो भैया तुमको लेना है डिस्टिलेशन फ्लैस्क। डिस्टिलेशन फ्लैस्क के अंदर वो मिक्सचर डाल दो जिसको अलग करना है। जैसे हमने यहां पर एसीटोन और वाटर का मिक्सचर लिया है, हमने इसमें डाल दिया, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, फिट इट विथ थर्मोमीटर। आपको बस इस डिस्टिलेशन फ्लैस्क के ऊपर यहां पर कहीं थर्मामीटर लगा देना है। ये देखो थर्मामीटर, ठीक है। थर्मामीटर किस लिए लगाते हैं, ताकि हमें पता चलता रहे भाई कितना टेम्परेचर हो रहा है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, second step, heat the mixture slowly keeping a watch at the thermometer. एक बार जब हमने, अ, सारा मशीन लगा दिया, थर्मामीटर भी ऊपर सेट कर दिया, उसके बाद क्या करना है, अब हमें नीचे से हीट देना है, हमें गर्म करना है इस मिक्सचर को। जैसे जैसे ये मिक्सचर गर्म होगा तुम क्या देखोगे, तुम देखोगे कि भैया जो हमारा एसीटोन है, जो हमारा एसीटोन है वो वॉलेटाइल होता है, मतलब वो वैपर बनने लगता है, वो धीरे-धीरे वैपर बन के ये ऊपर जाने लगेगा, ठीक है। लेकिन चूंकि हमने क्या किया है, हमने इस पूरे डब्बे का मुंह यहां पर बंद कर रखा है, ऐसे बंद कर रखा है, इसलिए ये जो वैपर यहां से जाएगा ना वो सीधा इस पाइप से होते हुए इस डब्बे में आकर इकट्ठा हो जाएगा, ठीक है। जैसे जैसे यहां पर हम गर्म करेंगे टेम्परेचर बढ़ता जाएगा थर्मामीटर का। थर्मामीटर का टेम्परेचर जब 56 डिग्री सेल्सियस पर पहुंचेगा तुम देखोगे कि भैया यहां पर वैपर बनना स्टार्ट हो गया है। वैपर बनेगा, वैपर ऊपर जाएगा और ऊपर जाने के बाद चूंकि ये ऊपर का मुंह बंद है इसलिए ये वाटर वैपर यहां से होते हुए, यहां से होते हुए यहां पर जाकर इकट्ठा होने लगेगा। 56 डिग्री सेल्सियस एसीटोन का बॉइलिंग पॉइंट होता है। जैसे ही थर्मामीटर 56 डिग्री सेल्सियस पर पहुंचता है एसीटोन वेपर बन के यहाँ से यहाँ पर इकट्ठा होने लगेगा और उसके बाद क्या होगा, द एसीटोन वेपराइजेस। ये जो एसीटोन होता है ये 56 डिग्री सेल्सियस पर, कितने, 56 डिग्री सेल्सियस पर ये एसीटोन वेपर बनके यहाँ से, यहाँ से आकर यहाँ पर इकट्ठा हो जाएगा। और फिर क्या होगा, condenses in the condenser and can be collected from the condenser outlet. सबसे पहले तो ये वेपर बनेगा, फिर जैसे जैसे इस पाइप में ये आएगा ना तो ये वापस लिक्विड बन जाएगा। मतलब जब वाटर वेपर लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है तो इसको हम कहते हैं भाई कंडेंस करना, ठीक है। तो तुम देखोगे कि जैसे जैसे ये एसीटोन वेपर बनने लगेगा, कितनी डिग्री सेल्सियस पर, 56 डिग्री सेल्सियस पर, 56 डिग्री सेल्सियस एसीटोन का बॉइलिंग पॉइंट होता है, ठीक है। तो जैसे ही थर्मामीटर 56 डिग्री सेल्सियस पर पहुँचता है, ये एसीटोन वेपर बनके यहाँ पर आकर कलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो एसीटोन अलग हो गया और जो हमारा वाटर है, water is left behind the distillation flask, यहाँ पर वाटर अकेला रह जाएगा और एसीटोन आकर यहाँ पर इकट्ठा हो जाएगा। तो इस एक्टिविटी में हमने क्या सीखा? इस एक्टिविटी में हमने दो लिक्विड्स लिया था, एसीटोन और वाटर, ठीक है। वाटर का जो, अ, बॉइलिंग पॉइंट होता है वो लगभग 100 डिग्री सेल्सियस होता है और एसीटोन का जो बॉइलिंग पॉइंट होता है वो लगभग 56 डिग्री सेल्सियस होता है। मतलब एसीटोन जल्दी वेपर बनेगा, जल्दी वेपर बनेगा तो ये वेपर ऊपर भी जाएगा, बिल्कुल जाएगा। जब वेपर ऊपर जाएगा तो हमने ऊपर मुँह बंद कर रखा है इसका, यहाँ हवा में नहीं जा पाएगा ये, ये वापस आकर जो अलग से हमने आउटलेट लगाया है, अलग से एक डब्बा लगाया है, इसमें आकर इकट्ठा हो जाएगा और पानी बेचारा यहाँ पर अकेला रह जाएगा। ये मेथड, ये तरीका जो हमने यूज किया एसीटोन और वाटर को अलग करने के लिए, मेरे भाई इस तरीके को, इस मेथड को हम डिस्टिलेशन नाम देते हैं। क्या कहते हैं हम इसे? हम इसे डिस्टिलेशन नाम देते हैं, डिस्टिलेशन कहते हैं इसे, इस मेथड को। हाँ, एक बात और याद रखना कि भैया जो डिस्टिलेशन मेथड है ना, ये उन्हीं दोनों लिक्विड को अलग करने के लिए यूज होता है जिनके बॉइलिंग पॉइंट में कम से कम 25 केल्विन टेम्परेचर का फर्क हो। 25 केल्विन, जैसे वाटर का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो लगभग 373 केल्विन है और वहीं पर एसीटोन का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो लगभग 329 केल्विन है, मतलब लगभग 43 केल्विन का फर्क है, ठीक है। तो जिन लिक्विड्स के बॉइलिंग पॉइंट में कम से कम 25 केल्विन का फर्क होगा, केवल वही लिक्विड्स डिस्टिलेशन मेथड से अलग किए जा सकते हैं। अगर जिनके में 25 केल्विन का फर्क नहीं होगा उनके लिए हम दूसरा मेथड यूज करते हैं जिसको हम फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? Fractional distillation. फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन के बारे में मैं आगे आपको पढ़ाने जा रहा हूं अब भी, ठीक है। सो लेट्स गेस forward. So we have successfully done the activity और इसी एक्टिविटी से आपके लिए चार क्वेश्चंस हैं। अगर आपने इन चारों क्वेश्चंस को कर लिया, दैट मींस कि आपने एक्टिविटी बहुत अच्छे से समझ ली, आपने दो मिस्किबल लिक्विड्स को अलग करना सीख लिया है। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर वन कह रहा है कि what do you observe as you start heating the mixture. जैसे ही हम एसीटोन और वाटर के मिक्सचर को हीट करेंगे तो हम क्या ऑब्जर्व करेंगे, हमने क्या देखा, जो हमने एक्टिविटी करी उस एक्टिविटी में हमने क्या देखा। चलो वापस फिगर पर चलते हैं और आपको समझाते हैं कि भाई हमने क्या देखा। चलो क्वेश्चन ये है कि ये जो एसीटोन और वाटर का मिक्सचर है, जैसे ही हम इसे हीट करते हैं, गर्म करते हैं, तो क्या होता है, तुम क्या देखते हो? तो देखा मैंने कि भाई जैसे ही थर्मामीटर में 56 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पहुँचता है, भाई गर्म हो रहा है तो ऑब्वियसली है इसका टेम्परेचर बढ़ेगा। जैसे ही थर्मामीटर में 56 डिग्री सेल्सियस दिखाया गया, ये एसीटोन वेपर में कन्वर्ट होने लगा, ये एसीटोन भाप बन गया। अब चूँकि हमने इस बॉटल का जो माउथ है वो बंद करा है, तो इसकी वजह से क्या हो रहा है, ये वेपर इस ट्यूब से होते हुए इस कंडेंसर में आकर इकट्ठा हो जा रहा है। तो क्वेश्चन था कि हमने क्या देखा, हमने देखा कि this acetone converts into vapour at 56 degree Celsius. तो क्वेश्चन नंबर वन तो बड़ा ही इजी था। Now question number two, at what temperature does the thermometer reading become constant for some time? पूछ रहा है कि भाई एक ऐसा भी समय आएगा जब हम इस मिक्सचर को गर्म कर रहे होंगे, एक ऐसा भी समय आएगा जब जो हमारा टेम्परेचर है, जो तापमान है, वो बिल्कुल रुक जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा। वो कौन सा टेम्परेचर है, कितने डिग्री सेल्सियस? तो मैं आपको बता दूँ कि भाई 56 डिग्री सेल्सियस ये एसीटोन का बॉइलिंग पॉइंट है, और जैसे ही 56 डिग्री सेल्सियस थर्मामीटर में दिखेगा, अब इसके आगे टेम्परेचर नहीं बढ़ेगा जब तक एसीटोन वेपराइज नहीं हो जाता, जब तक पूरा एसीटोन वेपर में कन्वर्ट नहीं हो जाता है तब तक इस 56 डिग्री सेल्सियस से आगे टेम्परेचर नहीं बढ़ेगा, कांस्टेंट होगा। ठीक है, तो ये, अ, हमारा एसीटोन का बॉइलिंग पॉइंट है, याद रखना। थर्ड क्वेश्चन भी यही पूछ रहा है कि भाई एसीटोन का बॉइलिंग पॉइंट क्या है, तो बता देना 56 डिग्री सेल्सियस, गॉट इट। अ, हाँ, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज कि why do the two component separate. हमने देखा कि एसीटोन, एसीटोन एंड वाटर हमारा एक दूसरे से अलग हो गया, हमने इस एक्टिविटी में देखा। ऐसा क्यों हुआ, वाई क्यों हुआ भाई? देखो मैं इसको आंसर यहाँ पर लिखता हूँ, due to, due to difference, due to difference in their boiling In their boiling point. सीधा सा आंसर पूछ रहा है कि भाई एसीटोन और वाटर क्यों अलग हुआ, तो उनके बॉइलिंग पॉइंट में काफी अंतर था। जैसे एसीटोन का हमारा जो टेम्परेचर है वो लगभग 56 डिग्री सेल्सियस है और वाटर का जो टेम्परेचर है वो लगभग 100 डिग्री सेल्सियस है। तो इन दोनों के टेम्परेचर में काफी अंतर है ना। ये जो एसीटोन है ये 56 डिग्री सेल्सियस पर ही गर्म हो जाता है और वेपर बन के किसी दूसरे डिब्बे में जाकर इकट्ठा हो जाता है। इस वजह से हम इस एसीटोन और वाटर को सेपरेट कर पाते हैं। I hope आपको ये एक्टिविटी बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। चलो आगे बढ़ते हैं कि this method is called distillation. ये जो टेक्निक हमने यूज करा है एसीटोन और वाटर को अलग करने के लिए, इस मेथड को हम डिस्टिलेशन मेथड कहते हैं। मतलब जो हमने अभी एक्टिविटी करी, इस एक्टिविटी को भी डिस्टिलेशन एक्टिविटी कहते हैं, ठीक है। It is used for the separation of components of a mixture containing two miscible liquids. ये डिस्टिलेशन प्रोसेस हम कहाँ यूज करते हैं? ऐसे मिक्सचर्स को अलग करने के लिए, ऐसे मिक्सचर के कंपोनेंट्स को अलग करने के लिए जो मिक्सचर्स मिस्किबल होते हैं, यानी जो परफेक्टली मिक्स हो जाते हैं। बहुत सारे लिक्विड्स ऐसे होते हैं जैसे हमारा, अ, डेटॉल और वाटर हो गया, और एसीटोन और वाटर का तो हमने अभी एग्जांपल लिया ही लिया। तो ये सारे जो लिक्विड्स हैं ये मिस्किबल लिक्विड्स हैं और ऐसे लिक्विड्स को अलग करने के लिए हम डिस्टिलेशन का यूज करते हैं, जैसे हमने एसीटोन और वाटर को अलग करा। Got it? That boil without decomposition and have sufficient difference in their boiling point. जैसा कि मैंने बताया कि ये डिस्टिलेशन मेथड तभी काम करेगा जब दोनों लिक्विड के बॉइलिंग पॉइंट में कम से कम 25 केल्विन का डिफरेंस होना चाहिए, ठीक है। जैसे केल्विन में अगर जोड़ें तो एसीटोन हमारा बॉइलिंग पॉइंट है लगभग 329 केल्विन, ठीक है, और वाटर अप्रॉक्स बता रहा हूं मैं, पॉइंट में भी है कुछ, और वाटर का है लगभग 373 केल्विन। तो इनके बॉइलिंग पॉइंट में 25 केल-, केल्विन से ज्यादा टेम्परेचर का डिफरेंस है ना, इस वजह से हम इनको अलग कर पाए हैं। आगे बढ़ते हैं, मैंने बताया था ना कि अब हम फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन पढ़ेंगे, तो वही लिखा गया है कि to separate a mixture of two or more miscible liquids for which the difference in their boiling point is less than 25 Kelvin, fractional distillation process is used. एकदम सीधा-सीधा कहा गया है कि भाई दो ऐसे मिस्किबल लिक्विड्स जिनके बॉइलिंग पॉइंट में जो डिफरेंस है ना वो 25 केल्विन से अगर कम है तो इन लिक्विड्स को अलग करने के लिए हम फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन मेथड का यूज करते हैं। तो आपको क्लियर हो गया होगा कि अगर 25 केल्विन से ज्यादा डिफरेंस है बॉइलिंग पॉइंट में तो हम डिस्टिलेशन का यूज करेंगे, और 25 केल्विन से कम है तो हम फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन का यूज करेंगे, ठीक है। तो डिस्टिलेशन तो आपने समझ लिया, अब हम फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन समझेंगे कि इसका प्रोसेस क्या होता है, ठीक है। चलो एक एग्जांपल से समझते हैं कि for the separation of different gases from air, different fractions from petroleum products etcetera. यानी जो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन का उपयोग होता है, यूज होता है, वो कहां कहां होता है भाई? हमारे गैसेस में ना, हमारे, अ, एयर में बहुत सारे अलग-अलग गैसेस हैं, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है। तो अगर तुम्हें एयर के अंदर से अलग-अलग गैसेस को अलग करना है तो क्या करोगे? इसी फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन का यूज करते हैं हम। अरे मेरे भाई, जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट होता है, जो जमीन के अंदर से क्रूड ऑयल निकाला जाता है, क्रूड ऑयल का मतलब क्या होता है? क्रूड ऑयल मतलब होता है रॉ ऑयल या कच्चा तेल जिसे हम कह सकते हैं, ठीक है, जो जमीन के अंदर से निकाला जाता है। तो जो पेट्रोलियम का क्रूड ऑयल होता है उसके अंदर से बहुत सारी चीजें निकलती हैं, जैसे वैक्स निकलता है, अ, मिट्टी का तेल यानी केरोसिन निकलता है, ठीक है, अ, डीजल भी निकलता है। मतलब जितने भी पेट्रोलियम के प्रोडक्ट होते हैं सब इसी क्रूड ऑयल में से निकलता है। और क्रूड ऑयल में से पेट्रोलियम प्रोडक्ट को अलग कैसे करते हैं? इसी फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन मेथड से, ठीक है। अब फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन के लिए जो अपार्टस यूज किया जाता है, जो मशीन यूज किया जाता है, is similar to that for simple distillation, लेकिन एक फर्क होता है। मतलब डिस्टिलेशन और सिंपल डिस्टिलेशन वाले मशीन में केवल तुम एक फर्क देखोगे, वो फर्क मैं तुम्हें दिखा भी देता हूं, फिगर से ही दिखा देता हूं। आप यहां पर ध्यान से देखो, यहां पर कुछ लगा है क्या? कुछ नहीं लगा है। ये जो डिस्टिलेशन फ्लैस्क हमें दिख रहा है और ये कंडेंसर दिख रहा है, इसके बीच में कुछ नहीं है, एकदम पूरी खाली जगह है। देख लिया तुमने। अब हम चलते हैं फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन वाले मशीन के ऊपर और यहां पर देखो क्या फर्क है। यहां पर ये एक नई चीज आ गई है। ये क्या है मेरे भाई? ये है हमारा फ्रैक्शनेटिंग कॉलम। देखो लिखा गया ना कि एक्सेप्ट, केवल एक चीज का अंतर है कि भाई जो हमारा फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन है उसमें फ्रैक्शनेटिंग कॉलम फिट कर दिया जाता है। कहां पर? डिस्टिलेशन फ्लैस्क और कंडेंसर के बीच में। डिस्टिलेशन फ्लैस्क कहां है और कंडेंसर कहां है ये भी देख लो। ये वाला जो तुम्हें ये बॉल दिख रहा है ना, ये है हमारा डिस्टिलेशन फ्लैस्क और ये है हमारा कंडेंसर। इन दोनों के बीच में हमने फ्रैक्शनेटिंग कॉलम लगा दिया है। अब ये फ्रैक्शनेटिंग कॉलम क्या होता है और इसका काम क्या होता है? A simple fractionating column is a tube packed with glass beads. The beads provide surface for the vapors to cool and condense repeatedly. ये जो बीड्स लगे हैं ये एक्चुअल में क्या है? ये ग्लास के बॉल्स हैं। ये क्या है? ये ग्लास बॉल्स हैं एक्चुअल में। इनका काम क्या होता है? इनका काम होता है कि, अ, ये जो बीड्स होते हैं ये सरफेस प्रोवाइड करते हैं। अब देखो ये जैसे ही हम इसको हीट करेंगे तो भाई जिसका सबसे कम बॉइलिंग पॉइंट होगा वो सबसे पहले यहां से वेपोराइज होना स्टार्ट हो जाएगा, बिल्कुल होगा। वेपोराइज होने के बाद वो यहां इन ग्लास के बॉल्स में पहुंचता है, ठीक है। तो ग्लास के बॉल्स में ये जो नीचे है ना, यहां टेम्परेचर थोड़ा सा हाई होता है। क्या होता है? हाई होता है। यहाँ पर थोड़ा सा ये जो वेपर है थोड़ा ज्यादा हॉट होता है, लेकिन जैसे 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 ये वेपर ऊपर पहुँचता है ना, तो यहाँ पहुँचते पहुँचते क्या होता है, ये जो वेपर होता है ये ठंडा हो जाता है, इसका जो टेम्परेचर होता है ये थोड़ा सा लो हो जाता है, जिससे क्या होता है ये कंडेंस हो जाता है, मतलब लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है। ये जो हमारा वेपर यहाँ से आया है ये यहाँ तो गर्म होता है, लेकिन जैसे जैसे ऊपर जाता है ना तो यहाँ पहुँचने के बाद ये लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है, क्योंकि इसका टेम्परेचर कम हो जाता है, ठंडा हो जाता है। आपको पता है वेपर को अगर हम ठंडा कर दे तो क्या होगा, लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा ना। तो बिल्कुल अब तुम बोलोगे कि भैया जब यहाँ पहुँचने के बाद ये वेपर लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है तो वापस ये तो नीचे गिर जाता होगा ना। नहीं गिरता। क्यों? क्योंकि भैया ये जो वापस ये जो नीचे से लगातार वेपर आ रही है ये इस लिक्विड को फोर्स करते हैं, फोर्स करते हैं, जिसकी वजह से ये लिक्विड हमारा इसमें आकर गिर जाता है। और इस तरीके से हम पेट्रोलियम के अलग-अलग प्रोडक्ट्स को अलग कर सकते हैं। इसी मेथड से हमारा जो एयर है हमारे अगल-बगल, हमारे हवा के अंदर से ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड इसी तरीके से अलग किया जाता है। तो I hope आपको फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन भी बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। ठीक है, डिस्टिलेशन एंड फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन दोनों हमने समझ लिया है। हमारा अगला टॉपिक आता है टॉपिक नंबर 2.3.7 और भाई साहब क्या टॉपिक है ये, क्यों? क्योंकि भैया इस पर्टिकुलर टॉपिक में ना हम हमारे अगल-बगल में पाए जाने वाले एयर के अंदर से अलग-अलग गैसेस को अलग करना सीखेंगे। अच्छा तुम बताओ यार, तुम्हारे एटमॉस्फेयर में कौन-कौन से गैसेस हैं? सबसे ज्यादा तो नाइट्रोजन है 78%, फिर कौन सा है? ऑक्सीजन है भैया 21%, फिर कौन सा है? और भी बहुत सारे गैसेस हैं जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, हीलियम हो गया, आर्गन हो गया, मतलब बहुत सारे गैसेस हैं। तो हम इस पर्टिकुलर टॉपिक, टॉपिक नंबर 2.3.7 में एयर जो कि मिक्सचर है डिफरेंट डिफरेंट गैसेस का, इस मिक्सचर के अंदर से अलग-अलग गैसेस को कैसे हम ऑब्टेन कर सकते हैं, कैसे अलग कर सकते हैं, वो हम सीखेंगे इस टॉपिक में। अब कैसे अलग करते हैं चलो देखते हैं मेरे भाई। Air is a homogeneous mixture. सबसे पहले मैं आपको एक चीज बता दूँ यार कि जो हमारा हवा है, जो एयर है, जो हमारे अगल-बगल एयर पाया जाता है, वो एक तरीके का होमोजीनियस मिक्सचर है, यानी, अ, बहुत सारे गैसेस एयर में परफेक्टली मिक्स हुए होते हैं और हमें पता भी नहीं चलता यार कि कौन से गैसेस कितने अमाउंट में मिक्स है। ठीक है, तो अगर हम एयर के अंदर से गैसेस अलग करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, हम एक बहुत ही जानदार तरीका फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन का यूज करेंगे। मैंने आपको बताया फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन क्या होता है। ये देखो नीचे जो मैंने आपको ये मशीन शो किया था ना, और मशीन का हमने प्रोसेस भी बताया था कि ये जो ग्लास के बॉल्स हैं इसमें से वेपर होकर जाता है, फिर यहाँ लिक्विड बनता है, ठीक है। तो बस इसी को हम फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन कहते हैं। तो भाई अगर हमें अपने एटमॉस्फेयर के गैसेस को अलग करना है, अगर हमारे एयर में से गैसेस को अलग करना है, तो हमें फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन का यूज करना पड़ेगा। ये फ्लो चार्ट है, ये फ्लो चार्ट को देखकर आपको आइडिया लग जाएगा कि भाई फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन कैसे काम करता है, कैसे हम एयर के अंदर से अलग-अलग गैसेस निकाल सकते हैं। चलो फ्लो चार्ट को देखते हैं। सबसे पहला स्टेप है कि भाई हमें एयर चाहिए, हमें एक फिल्टर्ड एयर चाहिए, एक शुद्ध हवा चाहिए। आ, हम कहीं से भी pure एयर ले सकते हैं, ठीक है। हमने किसी कंटेनर में pure एयर ले लिया, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद हम उसको करेंगे कंप्रेस। आपको पता होना चाहिए भाई कि जो एयर होता है ना, एयर के पार्टिकल्स थोड़ा दूर दूर होते हैं। क्या होते हैं? एयर के पार्टिकल्स दूर दूर होते हैं। अब हम इसको करेंगे कंप्रेस, मतलब हम यहां से दबाएंगे, यहां से दबाएंगे, तो ये पार्टिकल्स है ना, ये नजदीक आना शुरू हो जाएगा, ये थोड़ा थोड़ा पास में आना हो जाएगा, थोड़ा थोड़ा पास में आने लगेगा, ठीक है। तो सबसे पहले एयर को लेने के बाद हम उसे कंप्रेस करेंगे, मतलब पास में लाएंगे उसके पार्टिकल्स को, और उसके बाद उसे कर देंगे हम ठंडा, उसके टेम्परेचर को डाउन कर देंगे, जिसकी वजह से ये जो गैस है ना, ये लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा। आपके घर में जो, अ, एलपीजी सिलेंडर्स आते हैं खाना बनाने के लिए, उसके अंदर भी जो गैस होता है उसको लिक्विफाई किया गया रहता है, उसको लिक्विड में कन्वर्ट किया गया रहता है। कैसे? बिल्कुल इसी तरीके से कंप्रेस करके और उसके टेम्परेचर को डाउन करके उस गैस को हम लिक्विड में कन्वर्ट कर देते हैं। आप अपने घर का सिलेंडर थोड़ा सा हिलाकर देखना, तुम्हें लगेगा कि हाँ अंदर कुछ लिक्विड लिक्विड जैसा है, ठीक है। तो सबसे पहले हमें एयर को क्या करना पड़ेगा, कंप्रेस करना पड़ेगा और उसे ठंडा करना पड़ेगा, जिसकी वजह से क्या होगा, वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। हम कंप्रेस कैसे कर सकते हैं, उसके प्रेशर को बढ़ाकर, मतलब हम गैसेस को प्रेशराइज करेंगे ताकि इसके जो पार्टिकल्स हैं वो बहुत ज्यादा पास में आ जाएं, और उसके बाद उसके टेम्परेचर को घटा देंगे हम, जिससे वो जो पार्टिकल्स हैं ये ठंडे होकर लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएं, ठीक है। समझ में आया? तो सबसे पहला काम कि हमें एयर को लिक्विड एयर में कन्वर्ट करना है। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद allow to warm up slowly in fractional distillation column. उसके बाद आपको इस लिक्विड एयर को अपना वही जो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन वाला मशीन था, इस मशीन में इस डिस्टिलेशन फ्लैस्क के अंदर डाल देना है, और फिर क्या करना है, धीरे-धीरे आपको वार्म अप करना है, वार्म अप स्लोली, ठीक है। एक बार जब हमारा एयर लिक्विड में कन्वर्ट हो गया तो भैया हम उसे तुरंत डिस्टिलेशन फ्लैस्क में डाल देंगे और उसके बाद हम उसे धीरे-धीरे हीट करना स्टार्ट करेंगे। अब जैसे जैसे ये गैसेस हीट होंगे तो होगा क्या, क्या होगा? चलो फ्लो चार्ट के थर्ड स्टेप पर चलते हैं। Gases get separated at different heights. भाई जैसे जैसे गैसेस की बॉइलिंग पॉइंट पहुंचती जाएगी वैसे वैसे वो गैस वेपोराइज होके अलग कंटेनर में इकट्ठा हो जाएगा। जैसे सबसे कम बॉइलिंग पॉइंट किसका है? नाइट्रोजन का है। ये देखो माइनस में है ना, माइनस में है, तो भाई माइनस में जो वैल्यू सबसे छोटी होती है समझ लो सबसे बड़ी वही है, सबसे हाईएस्ट है ये, ठीक है। तो सबसे ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट ऑक्सीजन का है, सबसे कम बॉइलिंग पॉइंट नाइट्रोजन का है। तो भैया जब हम एयर को गर्म करना स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहला कौन सा गैस हमारा वेपोराइज होगा? जिसका बॉइलिंग पॉइंट सबसे कम होगा। मतलब नाइट्रोजन का बॉइलिंग पॉइंट सबसे कम है, सबसे पहले कौन सा गैस निकल कर आएगा यहां पर, वो है नाइट्रोजन। उसके बाद आर्गन, उसके बाद सबसे लास्ट में कौन सा गैस अलग होगा, वो है ऑक्सीजन, ठीक है। तो ये तो आप समझ गए होंगे बिल्कुल कि फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन के मेथड से कैसे हम एयर के अंदर से अलग-अलग गैसेस को निकाल सकते हैं। ये हो कैसे पाएगा, क्योंकि भाई इनके बॉइलिंग पॉइंट में अंतर है, ठीक है। सबसे कम बॉइलिंग पॉइंट नाइट्रोजन का है, इसलिए नाइट्रोजन सबसे पहले वेपोराइज होके अलग हो जाएगा, फिर आर्गन, फिर आर्गन वेपोराइज होके अलग हो जाएगा, फिर ऑक्सीजन वेपोराइज होके अलग हो जाएगा, ठीक है। समझ में आया, कोई दिक्कत तो नहीं है यहां तक। चलो आगे बढ़ते हैं। फ्लो डायग्राम तो हमने देख लिया। अच्छा, if we want oxygen gas from air, मान लो कि हमें एयर के अंदर से ऑक्सीजन गैस निकालना है तो क्या करोगे? We have to separate out all other gases present in the air. हमें भाई मान लो कि, अ, ये हमारा लिक्विड एयर है जिसके अंदर नाइट्रोजन भी है, आर्गन भी है, उसके बाद हमारा ऑक्सीजन भी है। तो अगर तुम्हें इसमें से केवल ऑक्सीजन निकालना हो तो क्या करोगे? भाई हमें इन गैसेस को निकालना पड़ेगा यहां से, तो कैसे निकालोगे? बिल्कुल वैसे ही जैसे हमने यहां पर बॉइलिंग पॉइंट तक पहुंचाकर वैपर बनाया, फिर वैपर बनाकर नाइट्रोजन को अलग कर लिया, नाइट्रोजन निकल गया, फिर आर्गन को भी निकाल दो, बच क्या गया हमारा, ऑक्सीजन बच गया। तो इस तरीके से हम ऑक्सीजन को निकाल सकते हैं, ठीक है। The air is compressed by increasing the pressure. Flow chart में जो बताया गया है ना वही यहाँ पर वर्ड्स में लिखा गया है। हमने फ्लो चार्ट बिल्कुल अच्छे से देख लिया है ना, तो इसको उतना ज्यादा ध्यान लगाकर पढ़ने की जरूरत नहीं है। वही बताया गया है कि भाई जो हमारा हवा होता है सबसे पहले उसे हम कंप्रेस करेंगे, फिर उसका, अ, उसको हम ठंडा करेंगे ताकि वो लिक्विड में कन्वर्ट हो सके, ठीक है। और उसके बाद जो हमारा लिक्विड एयर है उसको हम धीरे-धीरे जब क-, गर्म करेंगे फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन मेथड से, तो होगा क्या कि जो अलग-अलग गैसेस हैं वो अलग होना स्टार्ट हो जाएँगी। क्यों? क्योंकि उनका बॉइलिंग पॉइंट में अंतर है। सबसे कम जिसका बॉइलिंग पॉइंट है सबसे जल्दी वो गैस बाहर हो जाएगा। मतलब सबसे पहला कौन सा गैस बाहर होगा? नाइट्रोजन। क्यों? क्योंकि नाइट्रोजन का बॉइलिंग पॉइंट सबसे कम है, माइनस one hundred ninety six degree Celsius. ठीक है, उसके बाद कौन सा गैस आएगा? आर्गन आएगा। फिर कौन सा? ऑक्सीजन आएगा। ठीक है, तो भाई आपने फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन मेथड से एयर के अंदर से अलग-अलग गैसेस को भी अलग करना सीख लिया। Now we have to answer सब क्वेश्चन। सबसे पहला है कि arrange the gases present in air in increasing order of their boiling points. अब आपका ये होमवर्क है, मैं आपको फिर भी बता देता हूं कि सबसे पहले भाई इंक्रीजिंग ऑर्डर में करना है ना, तो सबसे कम हमारा नाइट्रोजन का होता है, नाइट्रोजन का लगभग माइनस वन नाइंटी सिक्स डिग्री सेल्सियस है। ठीक है, उसके बाद आर्गन का होता है, फिर हमारा ऑक्सीजन का होता है। तो आपको इंक्रीजिंग ऑर्डर में क्या करना है, सारी गैसेस के नाम लिख देने हैं। तो आप अपना गूगल कर लेना या कहीं से भी, ये आपका होमवर्क है। ठीक है, चलो, which gas forms the liquid first? सबसे पहले कौन सा गैस लिक्विड बना? सबसे पहले नाइट्रोजन बना। क्यों? क्योंकि भाई जो नाइट्रोजन है उसका बॉइलिंग पॉइंट सबसे लीस्ट है, सबसे कम है। तो जिसका बॉइलिंग पॉइंट सबसे कम होगा सबसे पहले लिक्विड वही बनेगा। ठीक है, I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलो आगे बढ़ते हैं, लेस गैस फॉरवर्ड। अब यहां पर आपको ये दिख रहा है ना, अ, ये गैसेस को अलग करने के लिए मशीन है, ये फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन का ही, अ, मशीन है पूरा। ठीक है, ये फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन का ही मशीन है और इस मशीन को हम यूज करते हैं एयर के अंदर से गैसेस को अलग करने के लिए। ठीक है, आप इस फिगर को ध्यान से देखोगे तो आपको समझ में आएगा। देखो यहां से एयर को इंटर किया जाता है फिल्टर करके, मतलब शुद्ध एयर अंदर आता है। फिर क्या होता है, एयर को प्रेशराइज किया जाता है। ये देख रहे हो, दबाव दिया जा रहा है, दबाव दिया जा रहा है, ताकि क्या हो जाए, ताकि ये जो एयर है ना ये और गर्म हो जाए। फिर इसको यहां पहुंचने के बाद ठंडा किया जाता है। ठंडा करने के बाद जैसे ही ठंडा हो जाता है ना ये एयर, तो होता क्या है, ये लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है और लिक्विड में कन्वर्ट होने के बाद ये यहां पहुंचता है। सबसे पहले यहां पहुंचने के बाद कार्बन डाइऑक्साइड बाहर चला जाता है। कार्बन डाइऑक्साइड सॉलिड फॉर्म में होता है, ठीक है, जिसको हम ड्राई आइस भी कहते हैं। तो सबसे पहले तो कार्बन डाइऑक्साइड बाहर हो जाता है और बाकी जो लिक्विड एयर बचता है वो अपने अपने बॉइलिंग पॉइंट के अनुसार अलग होता जाता है। सबसे पहले नाइट्रोजन अलग होता है, फिर आर्गन, फिर लिक्विड ऑक्सीजन सबसे लास्ट में बच जाता है। ठीक है, तो है तो ये भी फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, बस मशीन अलग है। ठीक है, आप इस फिगर को जब पूरा अच्छे से देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि भाई ये देखो सबसे पहले नाइट्रोजन अलग हुआ है क्योंकि बॉइलिंग पॉइंट नाइट्रोजन का सबसे कम है, उसके बाद आर्गन, क्योंकि नाइट्रोजन के बाद सबसे कम किसका है, आर्गन का है, उसके बाद ऑक्सीजन का है, तो सबसे लास्ट में हमें ऑक्सीजन मिलेगा। ठीक है, तो आई होप आपको ये फिगर भी समझ में आ गया होगा, आपको ये भी समझ में आ गया होगा कि भाई how can we separate different gases from air. ठीक है, now is the time for topic number 2.3.8। इस टॉपिक में हम pure कॉपर सल्फेट को impure कॉपर सल्फेट से अलग करेंगे। जो हमारा impure सैंपल होता है, यानी जमीन के अंदर से जो कॉपर सल्फेट निकाला जाता है वो बहुत ही ज्यादा गंदा होता है, उसमें अलग-अलग चीजें मिली हुई होती हैं। हम कैसे उसमें से pure कॉपर सल्फेट निकाल सकते हैं वो हम इस टॉपिक में सीखेंगे। टॉपिक में सीखेंगे जरूर, लेकिन उसके पहले हम करेंगे एक धमाकेदार activity, activity number 2.9। Let's get started. Activity number 2.9, और इस एक्टिविटी में हमें impure कॉपर सल्फेट के अंदर से pure कॉपर सल्फेट को निकाल कर ले आना है। कैसे करोगे? चलो नंबर 1 स्टेप आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको लगभग 5 ग्राम के लगभग आपको कॉपर सल्फेट सोल्यूशन जो impure हो उसे चाइना डिश में ले लेना है। जैसे देखो ये चाइना का बर्तन है, इस बर्तन में हमने लगभग 5 ग्राम impure कॉपर सल्फेट लिया है। ये जो कॉपर सल्फेट दिख रहा है ये आपको impure है। ठीक है, हमें पता कैसे चलेगा कि ये pure है कि impure है? अगर पाउडर में दिखे तो ये impure है, और अगर क्रिस्टल्स में दिखे, जैसे शुगर क्या होता है, क्रिस्टल्स में होता है ना, तो अगर क्रिस्टल में दिखे तब तो ये pure है, लेकिन अगर पाउडर में दिखे तो समझ जाना ये impure है। ठीक है, तो आपको लगभग 5 ग्राम impure copper sulphate china dish में ले लेना है। फिर क्या करना है, आपको इसमें वाटर मिलाना है। Dissolve it in minimum amount of water. आपको इस कॉपर सल्फेट में थोड़ा सा पानी मिलाना है और पानी मिलाकर इसको पूरा मिक्स कर देना है। फिर क्या करना है, फिल्टर द इम्प्योरिटीज आउट। अब आपको फिल्टर पेपर लेना है और यहां पर जहां पर आपने पूरा पानी मिलाया है इस पूरे सोल्यूशन को फिल्टर पेपर से पास करा दो, जिससे जितनी इंप्योरिटीज हैं वो बाहर निकल जाएंगी और जो हमारा क्लियर कॉपर सल्फेट सोल्यूशन है वो नीचे जाकर बैठ जाएगा। अभी काम खत्म नहीं हुआ है, अब क्या करना है, जो हमारा नीचे pure वाला कॉपर सल्फेट सोल्यूशन मिला है उसे हमें चाइना डिश में रखकर गर्म करना है, जिससे क्या हो जाए, पानी जो है वो एवापोरेट हो जाए और हमें नीचे पूरा गाढ़ा कॉपर सल्फेट सोल्यूशन मिले, ठीक है, पूरा एकदम सैचुरेटेड सोल्यूशन मिले, इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा, वाटर को एवापोरेट कराना पड़ेगा, वाटर को यहाँ से निकालना पड़ेगा, ठीक है। अब उसके बाद क्या करना है, अब एक बार जब आपने एवापोरेट करा दिया वाटर को, तो नीचे कुछ कॉपर सल्फेट सोल्यूशन, गाढ़ा सा, अ, कॉपर सल्फेट सोल्यूशन हमें मिल जाएगा। इसको तुम क्या करो, फिल्टर पेपर से ढक दो और एक दिन के लिए अनडिस्टर्ब्ड छोड़ दो, बिल्कुल आपको इसको कुछ भी नहीं करना है, ऐसे ही छोड़ दो, फिल्टर पेपर से ढक देना। Now you will obtain the crystals of copper sulphate in the china dish. आप एक दिन बाद जब देखोगे तो आपको ऐसे pure कॉपर सल्फेट सोल्यूशन जो कि क्रिस्टल्स के फॉर्म में होगा वो बाहर निकल कर आ जाएगा, और यही है हमारा क्या, pure कॉपर सल्फेट, ठीक है। और इस प्रोसेस को हम crystaliasation का नाम देते हैं, जिस प्रोसेस से हमने impure कॉपर सल्फेट को pure कॉपर सल्फेट में बदला, ऐसे प्रोसेस को हम crystaliasation कहते हैं, ठीक है। चलो इस एक्टिविटी से हमने क्या-क्या सीखा, अब हम आगे पढ़ते हैं। We have successfully done the activity. अब इसी एक्टिविटी से रिलेटेड हमारे पास तीन क्वेश्चंस हैं। अगर आपने इन तीनों क्वेश्चंस को कर लिया ना, ट्रस्ट मी आपको crystaliasation बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। नंबर वन क्वेश्चन कि भाई सबसे पहले जब आपने एक्टिविटी पूरी कर ली तो आपने चाइना डिश के अंदर क्या देखा? हमने क्या देखा? हमने pure क्रिस्टल्स ऑफ कॉपर देखे, हमने कॉपर के बिल्कुल pure क्रिस्टल्स देखे एक्टिविटी खत्म होने के बाद, ठीक है। Number two, do the crystals look alike? जो तुमने pure क्रिस्टल्स देखे हैं कॉपर के लास्ट में, क्या वो बिल्कुल सेम दिखते थे? हाँ हाँ बिल्कुल एक जैसे ही तो दिखते थे, बिल्कुल सेम टू सेम। बगल में फिगर देख सकते हो आप, बिल्कुल सेम टू सेम दिखते थे ये। Number three, how will you separate the crystals from the liquid in the china dish? अच्छा, जो हमारा pure कॉपर क्रिस्टल था उसके मिलने के पहले हमें जो कॉपर का सोल्यूशन मिला था, कॉपर सल्फेट सोल्यूशन मिला था, उसमें थोड़ा बहुत लिक्विड की मात्रा थी, वाटर की मात्रा थी। हमने उसे कैसे हटाया? हमने एवापोरेट करके हटाया। ये देखो नीचे लिखा भी गया है यहाँ पर। हमने क्या किया, हमने एवापोरेट कर दिया वाटर को, जिससे हमारा कॉपर सल्फेट बिल्कुल सॉलिड फॉर्म में हमें लास्ट में मिल गया। तो ये तीनों क्वेश्चंस हमने आंसर कर लिए। चलो अब आगे बढ़ते हैं। The crystallization method is used to purify solids. इस crystaliasation मेथड का यूज हम किस लिए करते हैं भाई? कोई impure सॉलिड है, अगर उसको हमें pure करना है तो हम क्या करते हैं, crystaliasation मेथड का यूज करते हैं। जैसे एक एग्जांपल देता हूं, जो हमें नमक मिलता है, नमक हमें कहां मिलता है? समुद्र के पानी से मिलता है। तो भाई जो समुद्र के पानी में हमें नमक मिलता है ना, वो बहुत ही impure होता है, उसमें बहुत ज्यादा गंदगियां होती हैं। तो फिर क्या किया जाता है, उसको कैसे साफ किया जाता है? टू रिमूव द इम्प्योरिटीज हम crystaliasation मेथड, जैसे हमने एक्टिविटी करी ना, बिल्कुल यही एक्टिविटी हम नमक को भी pure करने के लिए यूज करते हैं। Crystallization is the process. अब crystaliasation है क्या? ये एक ऐसा प्रोसेस है जो pure सॉलिड को अलग कर देता है और उसे क्रिस्टल्स के फॉर्म में ला देता है। अगर कोई भी सॉलिड क्रिस्टल के फॉर्म में आ गया, समझ लो वो बिल्कुल pure हो गया। कोई impure सॉल्यूशन के अंदर से अगर pure सॉलिड को निकाल लिया जाए तो इस प्रोसेस को हम crystaliasation प्रोसेस कहते हैं। Crystaliasation टेक्निक एवापोरेशन के टेक्निक से ज्यादा असरदार है, ज्यादा कारगर है। यानी जिन सॉलिड्स को एवापोरेशन मेथड से pure नहीं किया जा सकता उन्हें हम crystaliasation मेथड से pure कर सकते हैं। ठीक है, अगर हम किसी सॉलिड को एवापोरेट करके अगर हम उसको pure बनाना चाहें तो क्या-क्या दिक्कत आएगी? दो दिक्कतें आ सकती हैं। सबसे पहले कुछ सॉलिड्स तो ऐसे होते हैं जो हीट करने पर खत्म हो जाते हैं, बिल्कुल डीकंपोज हो जाते हैं। ठीक है, और कुछ ऐसे भी सॉलिड्स होते हैं जैसे शुगर हो गया हमारा, अगर हम शुगर को हीट करेंगे ना तो वो चार्ड हो जाएगा, यानी जल जाएगा। ठीक है, तो भाई इसलिए हम एवापोरेशन मेथड से सॉलिड्स को अलग करना उतना सही नहीं मानते हैं। ठीक है, चलो दूसरा क्या कारण है? Some impurities may remain dissolved in the solution even after filtration. Evaporation method से अगर हम किसी सॉलिड को pure कर रहे हैं तो क्या होता क्या है कि भाई तब भी कुछ इंप्योरिटीज उस सॉल्यूशन के अंदर रह जाती हैं जो फिल्ट्रेशन मेथड के बाद भी हम उसे निकाल नहीं सकते हैं, और उसके बाद जब हम उसे एवापोरेट करेंगे तो पूरा सॉलिड हमारा खराब हो जाएगा, हमें pure सॉलिड नहीं मिलेगा। तो यहां पर एक क्वेश्चन बन सकता है कि भाई how crystallization technique is better than evaporation technique, तो आप दोनों रीजन लिख देना। ठीक है, अच्छा अब इस crystaliasation मेथड के एप्लीकेशंस भी देखते हैं कि भाई ये crystaliasation मेथड यूज कहां कहां होता है। तो सबसे पहले जो हमारा समुद्र का पानी होता है जिससे हमें नमक मिलता है वो impure सॉल्ट सोल्यूशन होता है। वहां से शुद्ध नमक निकालने के लिए भी हम crystaliasation मेथड का यूज करते हैं। ठीक है, impure सॉल्ट को pure सॉल्ट में बदलने के लिए हम crystaliasation मेथड यूज करते हैं। और दूसरा separation of crystals of alum. Alum का मतलब क्या होता है? फिटकरी। हमें चोट वोट लग जाती है तो हम फिटकरी लगाते हैं ना, पापा दाढ़ी बनाते हैं तो दाढ़ी बनाने के बाद क्या लगाते हैं? फिटकरी लगाते हैं। ठीक है, तो वो फिटकरी के भी क्रिस्टल्स को impure सैंपल यानी impure फिटकिरी से pure फिटकिरी में बदलने के लिए भी हम crystaliasation मेथड का यूज करते हैं। समझ में आया? तो भाई ये सब कुछ तरीके थे। Thus by choosing one of the above method according to the nature of the component of a mixture we get a pure substance. जो भी तरीका अभी तक हमने यूज किया, हमने crystaliasation मेथड देखा, इसके पहले हमने क्या देखा था, इसके पहले हमने, अ, डिस्टिलेशन मेथड देखा था, फिर हमने फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन देखा, फिर इसके पहले भी हमने और भी बहुत सारी चीजें जैसे chromatography देखी थी। तो भाई ये सारे जो मेथड्स हैं ना, इन सभी मेथड्स का यूज किस लिए होता है, अ, किस लिए होता है? अ, मिक्सचर्स को अलग करने के लिए, मिक्सचर्स के कंपोनेंट्स को अलग करने के लिए। अब हमारा मिक्सचर कैसा है इस चीज पर डिपेंड करता है कि हम कौन सा मेथड यूज करते हैं। हम chromatography यूज करते हैं या हम डिस्टिलेशन यूज करते हैं या हम ये crystaliasation यूज करते हैं, ये मिक्सचर पर डिपेंड करता है। ठीक है, अगर हमारा मिक्सचर बिल्कुल ऐसा है, बिल्कुल सॉल्ट जैसा है, तो उसको हम crystaliasation मेथड से अलग कर सकते हैं। अगर हमारा मिक्सचर ब्लैक इंक जैसा है तो हम उसे chromatography से अलग कर सकते हैं। यानी मिक्सचर पर डिपेंड करता है कि हम कौन सा मेथड यूज करके उसे pure बनाते हैं। ठीक है, जैसे जैसे हमारी टेक्नोलॉजी एडवांस हो रही है और भी नए-नए तरीके आ रहे हैं, अ, impure चीजों को pure बनाने के लिए या मिक्सचर्स को अलग करने के लिए नए-नए तरीके यूज हो रहे हैं आजकल, वो हम हायर क्लासेस में पढ़ेंगे। अच्छा, एक और चीज है कि भाई क्या होता है ना कि शहरों में क्या होता है, जो पीने का पानी होता है वो सप्लाई का पानी होता है, मतलब ज्यादातर ये जो पीने का पानी आता है वो बड़े-बड़े टंकियों में से आता है। अ, फिगर नंबर 2.13 अभी मैं तुम्हें नीचे दिखाऊंगा, उसमें एक फ्लो डायग्राम दिया गया है। अ, उस फ्लो डायग्राम में आपको दिखाया गया है कि भाई कौन सा प्रोसेस इन्वॉल्व होता है, मतलब कौन से कौन से प्रोसेस से होकर ये पानी हमारे घरों तक पहुंचता है। आपको करना क्या है, आपको क्या करना है, डिस्कस करना है अपने क्लास में इस फिगर को देखकर। आप इस फिगर को देखो और बताओ आपको यहां से क्या समझ में आता है। चलो मैं समझाता हूं। देखो, सबसे बड़ा, सबसे पहले तो एक बहुत बड़ा सा टंकी होता है जहां से पूरे शहर का पानी आता है। ठीक है, इस टंकी के अंदर से पाइपलाइन बनी होती है। अब ये पाइपलाइन से होकर ये पानी नीचे आता है। ठीक है, सबसे पहले एक ऐसे डब्बे में पहुंचता है जिसको हम सेडिमेंटेशन टैंक कहते हैं। इस टैंक में क्या होता है, इस टैंक में जो सॉलिड वेस्टेज है, मतलब कुछ ऐसा कचरा होगा जो बाहर से ही हमें दिख जाता है, वो इस डब्बे में जाकर खत्म हो जाता है। फिर धीरे-धीरे पानी आगे चलता है, एक और डब्बा मिलता है, इसको हम लोडिंग टैंक कहते हैं। लोडिंग टैंक में क्या होता है, कुछ और जो इंप्योरिटीज हैं, जो छोटी-छोटी इंप्योरिटीज हैं, आप ऐसे कह लो जैसे बालू हो गया, सैंड हमारा हो गया, या कोई और कोई भी छोटी-छोटी चीज है जो सॉलिड नहीं है लेकिन फिर भी पानी के अंदर मिली हुई है, गंदगी है, तो वो लोडिंग टैंक में आकर खत्म हो जाता है। ठीक है, फिर उसके बाद भी पानी आगे बढ़ता है तो फिर एक नई टंकी मिलती है जिसको हम फिल्ट्रेशन टैंक कहते हैं।
फिल्ट्रेशन टैंक में आने के बाद वाटर जो होता है हमारा वो ऊपर बहने लगता है, जो हमारा बालू होता है वो थोड़ा नीचे चला जाता है, जो छोटे पत्थर होते हैं वो थोड़ा और नीचे चले जाते हैं और बड़े पत्थर एकदम नीचे जाकर बैठ जाते हैं। ठीक है, अब जो ऊपर का पानी है वो धीरे-धीरे छन कर क्या करेगा, इस क्लोरिनेशन टैंक में आता है। क्लोरिनेशन टैंक में आने के बाद क्लोरीन मिलाया जाता है, जिससे क्या होता है, इस पानी के अंदर की जितनी बैक्टीरिया है वो सब खत्म हो जाता है। फिर यहाँ से जो पानी निकलता है वो हमारे घरों तक पहुँचता है। अब आपको यहाँ पर भी मैं एक होमवर्क दे रहा हूं, जितनी चीजें मैंने इस फिगर में समझाई इसका एक तुम शॉर्ट नोट बनाओगे। अ, नंबर वन क्या स्टेप है, रिजर्वॉयर से पानी निकलता है। नंबर टू क्या स्टेप है, नंबर थ्री क्या स्टेप है, ये पूरे स्टेप्स आपको राइट डाउन करने हैं कमेंट बॉक्स में। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो अपना प्यार दिखाइए लाइक करके। मैं अगर ऑफलाइन क्लासेस में पढ़ाता हूं तो बच्चे बोलते हैं वाह सर वाह सर क्या पढ़ाया क्या पढ़ाया मस्त पढ़ाया, तो वहां मुझे लगता है कि हाँ चलो अच्छा पढ़ा रहा हूं। यहां मुझे कैसे पता चलेगा, लाइक करो पता सब चलेगा। ठीक है, मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो में, तब तक के लिए सत श्री अकाल, जय हिंद।